तो आज में बनाने जा रही हूं कुछ डिफरेंट थंडा थंडा और एनर्जी से भरा हुआ जिसका नाम है ट्रेपल से मीट्स क्रीमी क्रंची कोकोनट तो चलिए अब मैं आपको इस रेसिपी के सारी इंग्रीडियन्स बता देती हूं कोकोनट मलाई, फ्रेश क्रीम, शुगर, कोकोनट वाटर, मिल्क, काजू पीसिस, ग्रेटेट पिस्ता, ग्रेटेट आगमेंड और बेस के लिए कोकोनट चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम कोकोनट शेक बनाना स्टार्ट करेंगे उसके लिए हम सबसे पहले डालेंगे कोकोनट मलाई अब हम डालेंगे स्मेल्क तो अब हम डालेंगे शुगर जितना आपको मीठा चाहिए उतनी आप शुगर डाल सकते हैं अब हम डालेंगे कोकोनट वाटर अगर आपको कोकोनट शेक ज़्यादा ऐन चाहिए, तो आप ज्यादा यूज कर सकते हैं दूप Mini अब हम डालेंगे काजू पीशिस इससे थोड़ा ठिक बनाना के लिए हम इसमें काजू पीशिस लिए तो अब हम इसे ब्लेंग करेंगे ये देखिए हमारा मिक्ष्चो तयार है हमने इसे ब्लेंग कर गिना तो अब हम इसे कोकोनेट में डालेंगे मैंने हमारा मिक्ष्चो कोकोनेट में डाल दिया ये देखिए एक जरूरी बात कि आपको इस नारियल गो नीचे से और उपर से इतने सरकल में नीचे से प्लेन और उपर से इतने सरकल में आपको कट करना है यानि छीलना है तो अब हम इसमें थोड़े से काजो डा देंगे यह देखिए तो अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम इसनों हम फ्रेश क्रीम काजों के उपर डालेंगे यह देखिए अब हम डालेंगे यह दो ट्रेश सबसे पहले हम डालेंगे पिस्ता पिस्ता का कलर बहुत अच्छा रहता है और पिस्ता का कलर वाइट में बहुत अच्छे से देखता है तो अब हम डालेंगे बदाम means almond तो यह देखिए हमारा colorful creamy crunchy coconut तयार है यह देखिए यह तो बहुत yummy लग रहा है चलो इसे taste कहते हैं अच्छाइब बहुत तक कि दुख डाइब बहुत अच्छा रहा है इसमेंगे ध्यक्टश का टीस्ता का तिशी है रहा है बहुत अच्छा लग रहा है तो आप भी अपने फ्रेंज को खिलाएंगे और सप्राइस करेंगे इफ यू लाइक मैं वीडियो दिन प्लीज लाइक, शेर, सब्सक्राइब और कमेंड मैं चैनल थैंक यू खाऊ, पियो और खुश रहो तब तक के लिए बाइबाइ भी लाइब खाऊ लाइबाए होतर के मैंश मारे में प्लीज रहो